नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी लोग को अन्वीटी आटो में मैं हूँ अंकित दुबे और आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ नई एलेक्ट्रिक एमपीवी जी हाँ बीवाइडी की ये नई एलेक्ट्रिक एमपीवी है प्रीमियम है और यहाँ अभी आपके लिए नहीं है यहाँ यहाँ चिर्फ और सिर्फ बीटू बी लोगों के लिए यानली की बिज्नस तु बिजनस जो लोग बिजनस करते हैं hooteliers हो गए के government officials हो गए या फिर जिन लोगों के बड़े-बड़े बिजनेसे हैं और fleet में वो लोग अपनी गाड़ियां रखते हैं electric vehicles रखना पसंद करते हैं उन लोगों के लिए फिलहाल ये company ने गाड़ी launch की है और इस गाड़ी का जो नाम है वो है BYD-E6 जी हाँ अब इस गाड़ी में क्या कुछ खास मिलता है और जो आपको range anxiety देखने को मिलती है ना कि कितना चलेगी single charge पर वो भी हम इस पूरी वीडियो में बात करेंगे और साथ इस गाड़ी performance कैसी है वो भी बताएंगे और सबसे खास बात MPV है भले ही 6 या 7 लोग नहीं बैठ सकते हैं पांच लोग बैठ सकते हैं लेकिन space वो भरपूर मिलता है तो शुरुबात करते हैं इस वीडियो की लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आप ने को सबस्क्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल एकॉन भी प्रेस करें बीवाइडी यानि कि बिल्ड यॉर ड्रीम अब बीवाइडी की जो इसक्स है ना इसके अगर हम सबसे पहले लुक्स और डिजाइन की बात करें तो यह दिखने में जैसे की कंपणी कहती है ड्रेगन फेज इंस्पायड आपको इसका फ्रेंट लुक देखने को मिल जाता है इस गारी के फ्रेंट में ग्रिल के ऊपर आपको जीशी अगर भी आ पको तब यह दिखने को मिल जाती है इसके अलावा आपको कोई बिल बाते को अब जो कि मुझे लगता है कि कंपनी को इसमें देने की जरूरत थी एक प्रेमियम एलेक्ट्रिक MPV कंपनी बना रही है तो जाहिर सी बात है फ्रेंट पार्किंग सेंजर्स भी होने बहुत जरूरी है इसके अलावा चलते इस गाड़ी के साइड में और देखते हैं वहाँ पर कंपनी क्या कुछ ओफर कर रही है इफ्रेंड में जिस तरीके से आपको स्टोंग बॉनट लाइंस लेenh को मिलती है वैसियापको साइड प्रॉफाल में देखने को मिल जाती है इसके अलवा अगर आप विंडो पर लाइंस देeping तो वो क्रों की देखने हो मिल जाती है ये गाली दो color options में आती है, एक white और एक blue के साथ black का combination, जो कि dual tone color है और रूफ पर आपको piano black finish का इस्तेमाल देखने को मिल जाएगा, और वेम पर भी आपको same piano black finish का इस्तेमाल देखने को मिल जाएगा, इसके अलाबा side skirts आपको देखते हैं, तो यहां पर भी piano black finish का इस्तेमाल को मिल जाएगा, इसके अलाबा company ने 17 inch के wheels देए हैं और alloy wheel का design काफी simple रखा है, जो की ठीक ठाक नजर आ रहा है, और देखा जाए, इस गाडी में, अगर आप देखोगे, तो quarter class इसका कई जगे इस्तेमाल हूँ है, जैसे कि आप यहां पर यह quarter glass देख सकते हो, और rear में भी आप quarter class देख सकते हो, रेर प्रोफाइल की बात करें, तो यहां पर भी आपको simple सा design देखने को मिल जाता है, LED tail lights देखने को मिल जाती है, क्रोम लैन आपको देखने को मिल जाती है, जो की एक light से दूसरी light तक जुड़ी हूई नजर आती है, इसके अलाबा शाक फिन 18 आपको यहां देखने को मिल जाता है, और रेर में चार पार्किंग सेंसर भी आपको यहां मिल जाते हैं, और निचला वाला जो हिस्सा है, वहां company ने, प्यानो ब्लैक फिनिश के साथ, मैट ब्लैक का भी इस्तेमाल किया है, जो कि आप इसके रेर स्किट प्लेट पर देख सकते हैं All new E6 के interior features की बात करें, लेकिन मैं आपको एक चीज दिखा दू, यहां पर यह जो आप दरवाजों पर यह design देख रहे हैं, हालकि यह सिर्फ front gate पर ही है, और यहां से basically AC की हवाँ पास होती है, यहां से जाती है, और यहां से निकलती है, और यह window को defog करने का काम करती है, तो यह इस तरीके का यहां पर company first in class window defogger offer कर रही है, और अब चलते हैं इस गाड़ी के interior में, और देखते हैं, वहां की कहानी क्या है, क्या कुछ features आपको offer कर रही है company, और क्या material company ने use किया है, seats का comfort कैसा है, चलिए जानते हैं, Basically, देखा जाया तो नई BYD E6 B2B car है, तो जाहिर सी बात है, कोई भी व्यक्ति इस गाड़ी को personal use के लिए आगे driver seat पर बैठ कर तो चलाएगा नहीं, जो भी बैठेगा, पिछली seat पर बैठेगा या फिर आगे वाली seat पर बैठेगा, लेकिन company ने driver के लिए भी इसमें काफी स सारा ताम जाम दिया है, और सबसे बैठर पार्ट तो इसका यह है कि company ने 10.1 इंच का touchscreen infotainment system दिया है, हला कि apple carplay और android auto आपको इसमें नहीं मिलता है, जो कि मुझे लगता एक बड़ा miss है, हाला कि company इस infotainment system को एक android based tab के रूप में पेश कर रही है, और इसमें आपको inbuilt google map मिल जाता है, और inbuilt play store मिल जाता है, उसमें आप अपने हिसाब से apps डाउनलोड कर सकते हो, youtube डाउनलोड कर सकते हो, वीडियो देख सकते हो, और भी बहुत सारी जो apps है, play store में जो मिलती है, वो आप डाउनलोड कर सकते हो, एक best part इसके साथ यह है कि जैसे ही आप इस कारी में map use कर रहे हो, तो आप इसे इस तरीके से rotate भी कर सकते हैं, हालकि यह 360 degree rotate नहीं होता है, यह सिर्फ right side में rotate होता है, और यहीं से ही यह सीधा हो जाता है, इसके अलाबा अगर हम dashboard पर plastic quality की बात करें, तो यह भी ठीक ठाक मिलती है, बहुत जादा अच्छी great की यह नहीं लगती है और यहाँ पर यह जो finish देख रहे हो, यह आपको premium finish देता हुआ नजर आता है, club box की बात करें, तो यह काफी अच्छे कासे space के साथ आजाता है, और इसकी quality भी ठीक ठाक मिलती है, seats की बात करें, तो seats काफी comfortable नजर आती है, और सच बता हूँ, तो यहाँ पर बैठ कर आपको क काफी comfort मिलता है, काफी आराम से आप यहाँ रह सकते हो, सेंटर कंसोल की अगर हम बात करते हैं, तो यहाँ पर नीचे की तरफ आपको AC मिल जाते हैं, और इसके नीचे आपको यहाँ पर एक tray मिल जाती है, छोटी सी phone रखने के लिए, हाला कि यहाँ पर company कोई भी wireless charger ओफर न बैटन मिल जाता है, जब गारी आन करते हैं और चलाते हैं तो standard eco अपको मिलता है, लेकिन echo mode किस लिए उफर करते हैं, जब मैं गारी चलाओंगा, तो आपको बताऊंगा इसका क्या काम है, काम है भी नहीं भी है, और parking sensors का यहाँ पर button company ओफर रही है, और इसके लावा AC controls का आपको यहाँ पर बटन मिल जाते हैं मुजिक कंट्रोल के लिए आपको वॉल्यूम अप डाउन करने के लिए बटन मिल जाता है और जो गेर नॉब है वो आपको यहाँ पर मिल जाता है और आर एंडी और पी यहाँ पर इसी में ही आपको मिल जाता है इसके अलावा अगर हम steering wheel की बात करें तो ये काफी simple सा नजर आता है और steering mountain controls आपको सिर्फ और सिर्फ right side ही देखने को मिलते हैं पांच इंच की यहाँ पर आपको TFT screen मिल जाती है जिसे आप driver display भी कहते हो और इसमें तमाम जानकारी आप हासिल कर सकते हो इस गाड़ी की battery range को लेकर और साथ ही इसकी जो battery शमता है वो कितनी बची है कितनी percentage रहती है वो सारी आप यहाँ पर जानकारी हासिल कर सकते हो रेर सीटों पर आते हैं तो company ने passengers के comfort का तो यहाँ पर पूरा ध्यान रखा है लेकिन convenience के मामले में थोड़ी सी चूप गई है जी हां पिछली सीटों पर आपको भरपूर आराम मिल जाता है underneath thigh support काफी अच्छा खासा मिलता है leg room भी काफी बढ़िया है और near room तो आप देखी रहे है head room की बात करें तो यह भी काफी बढ़िया मिल जाता है लंबे व्यक्ति के लिए कोई दिक्कत नहीं होने वाली एड़ेस्टेबल headrest भी मिल जाता है और देखा जाए तो यहां पर तीन लोग आसानी से बैठ सकते हैं अब convenience की बात करें तो यहां पर company AC vents तो offer कर रही है लेकिन AC controllers आपको नहीं मिलते हैं तो जाहिरती बात है AC बढ़ाने के लिए आपको driver को ही बोलना पड़ेगा खुद से नहीं बढ़ा सकते हो दो USB port आपको यहां पर मिल जाते हैं और साथ ही अगर देखा जाए तो यहां पर आपको कोई भी armrest नहीं मिलता है इसके अलावा safety के लिहाज से company ने बहुत बढ़िया काम किया है जो कि आप पिछली सीटो पर सबसे बहले देख सकते हैं company ने आपर three point seat belt दी है और साथ ही देखा जाए तो सभी सीटो के reminder भी इस गाड़ी में शामिल कर दिया है तो अब चलते हैं space के मामले में जैसे की company offer कर रही है जैसे की company कह रही है कि भरपूर space आपको इस गाड़ी में मिल जाता है in fact अगर इस गाड़ी में चार लोग पांच लोग जा रहे हैं भर भर के समान लेकर जा रहे हैं तो वो सारा समान इस गाड़ी में easily आ जाता है चलिए आईए देखते हैं तो अब जब स्पेस की बात हो रही है तो जायर जी बात है बूट स्पेस सबसे पहले आता है तो प्रीमियम MPV है लेकिन MPV होने के साथ ही यह फाइव सीटर है कोई 6 या 7 सीटर नहीं है सबसें तो जायर जी बात है आपको यहां पर भरफूर स्पेस मिल जाता है और कई सारा समाना आप यहां पिछली सीटों पर रख सकते हैं पांच स्वयक रख सकते हैं और यहां पर भी आपको साइड में भी छोटे-चोटे बैक्स रखने के लिए जगह मिल जाती है और जाहिर जी बात है रियर सीटों पर अगर आप बैठते हो तो यह गाड़ी आपको पूरी तरह एरी फील भी कराती है पूरी तरह स्पेशियस भी लगती है क्योंकि आगे भी आपको छोटा से अब एक बाटर ग्लास मिलता है जैसे कि मैंने शुरू में पताया था और रेर सीट के पीछे भी आपको छोटा सा प्रग्लास मिलता है तो जाहिर दी बात आपको क्लॉस्ट्रोफोबिक फिल भी नहीं होगा इस गाड़ी के अंदर तो अब चलते हैं गाड़ी के ड्रेवर BYD E6 में कमपनी ओफर कर रही है 71.7 किलोवाट आर की ब्लेड बैटरी जी हां ये एक ऐसी ब्लेड बैटरी है जो कि काफी जादा सुरक्षित है और जैसा कि कमपनी क्लेम कर रही है उसने इस बैटरी के साथ कई सारे टेस्ट भी किये हैं और ये बैटरी आपको काफी कर देखें तो आपको 490 से 500 किलो मिटर एजली देखने को मिल जाती है इसके लावा कमपनी इसमें 70 किलोवाट आर की मोटर दे रही है जो की 180 न्यूटन मेटर का टॉक जनरेट करती है टॉक भले ही आपको थोड़ा सा कम देखने को मिले ऐस कंपेर टू MG ZS EVR दूसरी इलेक देखने को मिल रहे है और बात की जाए कंफर्ट की तो जाहीर सी बात है हर बंदा तो यह गाड़ी ड्राइवर सीट पर आखे बैठ कर चलाएगा नहीं तो जो भी व्यक्ति इस गाड़ी के पीछे बैठेगा उसे भी अच्छागासा कंफर्ट मिल जाता है सस्पेंशन और जाहीर सी बात है 4.7 मीटर लगवग यह गाड़ी लंबात है तो आपको इसम थोड़ा बहुत बादी रोल जरूर देकने को मैच आता है वो है इस गाड़ी में बाहर की किसी भी तरीके की noise सुनाई नहीं देती है और visibility काफी जादा बढ़िया देखने को मिल जाती है अगर आप driver seat पर भी नहीं बैटे हो, passenger seat पर बैठे हो, पीछे बैटे हो तो आपको भरपूर visibility देखने को मिल जाती है जो कि काफी जादा बढ़िया है इसके लावा eco mode तो company इसमें by default दे ही रही है लेकिन इसमें eco का button भी company offer कर रही है जो कि मुझे नहीं लगता कि किसी काम का है जाहिर सी बात है, eco अलरेड़ी यहाँ पर लिखा हुआ रहा है और गाड़ी eco mode पर चल रही है तो इस button का क्या काम इससे कुछ change ही नहीं हो रहा है और हाँ, इसके अलावा यहाँ पर एक button और company offer कर रही है HL यहाँ आप देख रहे हो तो basically regenerative braking system के levels का यह button है तो आपको इसमें दो levels में जाते हैं एक standard और एक larger larger में regenerative braking system का जो level है वो hyper रहता है और standard में यह standard रहता है यानि कि normal रहता है तो उसे साब से यह गाड़ी चलती है regenerative braking system जो इसमें मिलता है उसे अच्छे से इस्तिमाल करती हुई नजर आती है देखा जा तो BYD की नई E6 B2B platform के लिए उतारी गई है जो की बड़ी-बड़ी कंपनिया चलाते है और साथ ही अपने fleet में एक ऐसा वहिकल रखना चाहते है जिसकी range जवर्दस हो electric car हो, दमदार हो और साथ ही आराम दायक भी हो तो उनी कंपनियों के लिए BYD ने भी एक बहतर warranty scheme पेश की है जी हाँ बैटरी सेल्स की बात करें तो अब तक की सबसे ज़ादा warranty कंपनिय ओफर कर रही है आठ साल पांच लाग किलोमेटर की वारेंटी पूरे वहिकल पर अगर हम वारेंटी देखें तो तीन साल सावा लाग किलोमेटर की वारेंटी आपको मिल जाती है और साथ ही अगर हम ट्रेक्शन मोटर की बात करें तो उस पर आठ साल और डेल्ड लाग किलोमेटर की वारेंटी मिल जाती है देखा जाए तो भारतिय बाजार में BYDE6 की कीमत B2B सेगमेंट में 29,60,000 रुपे एक्शोरूम है और अगर कोई कमपनी इस गाली के साथ 7 किलोवाट का चार्जर नहीं लेती है तो उन्हें ये गाली 29,15,000 रुपे एक्शोरूम कीमत में पढ़ जाएगी और देखा जाए ये गाली उन कमपनी के लिए जादा फाइदे का सौधा साबित हो सकती है जिनके मन में रेंज एंग्जाइटी रहती है और साथ ही एक सोच रहती है कि उनके इंप्लोईज को कितना आराम किस गाली में मिलता है